आज मंगलवारी महाअष्टमी है। घर पर किए जाने वाले सरल उपाय जो आप बड़े आसानी से कर लें। मेरी माताएं बहनें सभी पूछती हैं, मेरे भाई भी सब पूछते हैं कि दीदी हम सभी मंदिर नहीं जा सकते, कोई कारण है, घर पर ही बताएं, जो है शरीर साथ नहीं देता या शारीरिक कोई विकृति है, घर परिवार की जिम्मेदारी है, तो ढूंढ के सरलतम तरीके से ऐसे उपाय जो आपके भाग्य को प्रबल कर देंगे, इस वीडियो में जानेंगे समझेंगे। तो देर न करते हुए शुरू करते हैं। आपसे अनुरोध है, चैनल पर नए हैं लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और कमेंट्स के माध्यम से श्री हनुमान जी महाराज के जयकारे जरूर से लगाएं। ग्यारहवें रुद्रावतार हैं महादेव के हनुमान जी महाराज। कलयुग में हमारे आसपास शक्तिपुंज के रूप में विराजमान है। आज के दिन किया गया कोई भी सरल सा कार्य कभी खाली नहीं जाता। तो ध्यान से सुनिए, चार उपाय हैं, एक कर लीजिएगा, लाभ निश्चित रूप से मिलना ही है। प्रथम उपाय बहुत सरल है। मैं हमेशा ही इस उपाय को प्राथमिकता देती हूँ क्योंकि यह सिद्ध उपाय है। शास्त्रों में मंत्रों की शक्ति को अपने आप में अद्भुत कहा गया है, खासतौर पर इस कलयुग में। और यह एक ऐसा सरल सा कार्य है, यह सरल सा मंत्र है, अगर इसे नियमित रूप से आप 11, 21, 51 दिन का प्रण लेते हुए करते हैं, अर्थात संकल्प के तहत करते हैं, तो आपको तत्काल इसका फल मिलता है। कैसे करना है ध्यान से सुनिए। आप सभी के घर पर हनुमान जी महाराज की प्रतिमा फोटो होगी तो शाम के समय हाथ पैर धो लीजिए, कुल्ला इत्यादि कर लीजिए। इस वीडियो में दीपक का भी उपाय बताऊंगी, तो ध्यान से सुने। तो आप सभी को क्या करना है कि हनुमान जी महाराज की फोटो प्रतिमा को विराजमान कर लेना है। साथ के साथ आप सभी को वहाँ पर सबसे पहले कोई भी पूजा पाठ करें तो आसन का चुनाव करें, पूर्व उत्तर दिशा की ओर मुख करें, संभव हो तो आटे का दीपक बना लें, सिद्ध उपाय माना जाता है हनुमान जी के समक्ष। आटे का चौमुखा दीपक, चाहे तो आज लाल बाती का उसमें प्रयोग करें, क्योंकि मंगल ग्रह से जुड़ी हुई होती है लाल बाती या लाल रंग की वस्तु। मंगल ग्रह रोग से भी जाना जाता है, रक्त संबंधी परेशानियां आती हैं, शारीरिक विकृतियां होती हैं, बच्चा गुस्सैल, चिड़चिड़ या स्वयं पर भी मन एकाग्र नहीं हो पाता, मांगलिक दोष के लिए भी जाना जाता है। तो मंगल ग्रह भी इससे जो है मुक्ति मिलती है अगर जो व्यक्ति लाल धागे का हनुमान जी के मंदिर में दीपक लगा देता है, या घर पर भी आप सभी आटे का या सामान्य जैसा है, आटे का नहीं बना सकते, कोई नहीं, लाल धागे नहीं है आपके पास, कलावा मौली, तो कोई दिक्कत नहीं, आप साधारण सरल तरीके से जो है एक सामान्य दीपक भी लगा सकते हैं। और उस दीपक के अंदर चमेली का, तिल्ली का या सरसों का तेल या घी जो भी हो, हनुमान जी को सब मान्य है, सब बहुत प्रिय है, तो उन्हें आप सभी लगा दीजिए। अब आप सभी हनुमान जी महाराज के समक्ष एक जल का लोटा भी जरूर से समर्पित करें, क्योंकि कोई भी सिद्ध करने जाते हैं उपाय या कोई भी कार्य करने जाते हैं तो पूजा में दीपक लगाना और एक जल का लोटा समर्पित करना आवश्यक है। साथ ही हनुमान जी महाराज के समक्ष कुछ लड्डू, पेड़ा जो भी आपके घर पर उपलब्ध है वह भी भोग स्वरूप लगाएं। विधि विधान से पूजन करें। साथ के साथ अब अपने हाथ के दाहिने हाथ में थोड़ा सा चावल एक फूल लें और हनुमान जी महाराज से प्रार्थना करें कि हे हनुमान जी महाराज, यह संकल्प कहा जाता है हनुमान जी महाराज का। अपने हाथ में एक लाल फूल ले या जैसा भी फूल है वह ले, चावल ले, एक रुपये का सिक्का लें, नाम गोत्र बोलें कि हे हनुमान जी महाराज, आपके समक्ष यह सरल सा मंत्र पढ़ने जा रही हूँ, कहने जा रही हूँ, इस सिद्ध उपाय को मैं जाप करने जा रही हूँ, इस उपाय को सिद्ध करें, ऐसा कहते हुए इस मंत्र को बोलना आरंभ करें। अब यह मंत्र आप ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन जितनी आपकी संख्या है उतना आप सभी कह सकते हैं। मंत्र इस तरह से है, ओम नमो हनुमते रुद्र अवताराय सर्व शत्रु संहाराय सर्व रोग हराय सर्व वशीकरणाय रामदूताय स्वाहा। मैंने स्क्रीन पर भी दिखा दिया हुआ है। यह मंत्र रोगों का नाश करता है, शत्रु का विनाश करता है और हर कार्य में बल प्रदान करता है। तो आप सभी को जरूर से यह कार्य करना ही है। तो यह बात हो गई प्रथम से सरल से उपाय की। कोई मन में प्रश्न हो पूछ लीजिएगा। आप सभी ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन दिन जितने संकल्प लेंगे उतने दिन करें। एक माला भी फेर सकते हैं, आपकी इच्छा है आप कम भी कर सकते हैं, धीरे धीरे इनकी संख्या बढ़ा सकते हैं। ठीक है, सरल सा कार्य है, धीरे धीरे आदत हो जाएगी। नियमित रूप से मंगलवार से शुरू करें और हर दिन मंगलवार हनुमान जी का ही है और हर एक दिन जो है आवश्यक रूप से जो है महादेव का है, तो कोई ऐसा नियम नहीं है, रोज नियमित रूप से पढ़ना शुरू करें। यह बात हो गई प्रथम उपाय की। दूसरा उपाय बहुत सरल है, आप सभी को लेना है दो लौंग और दो जो है कपूर। ठीक है, दो लौंग ले लिए, दो कपूर ले लिए और अपने ही घर में पूर्ण रूप से आपको लौंग और कपूर लेकर घूम जाना है। खिड़ घर के खिड़की दरवाजे खोल लीजिए और घर का जहाँ पर सेंट्रल पॉइंट है अर्थात मध्य बिंदु है, जिसे गुरुजी कहते हैं मध्य बिंदु में आप सभी को एक कटोरे में शाम के समय पूर्ण रूप से मेरे घर से नकारात्मक ऊर्जा दूर हो और सकारात्मक ऊर्जा प्रवेश करे, इस भावना से आवश्यक रूप से अपने हाथ में लौंग और कपूर लेना है, घर में घूम जाना है, रसोई घर में भी घूमना है। साथ के साथ आप सभी को आवश्यक रूप से इसे घर के मध्य बिंदु में पूर्ण रूप से जला देना है। ठीक है, जलाने के बाद इसमें से उठने वाला धुआं आपको पूरे घर में घुमाना है ताकि पूर्ण रूप से लौंग और कपूर जो होते हैं वह नकारात्मक ऊर्जा का नाश कर देते हैं। चाहे तो इस मंत्र का जाप करें, कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नहीं आता है मंत्र तो Shree Shivay नमस्तुभ्यम या हर हर महादेव का भी जाप कर सकते हैं। बात हो गई दो उपाय की, अब बात कर लेते हैं तीसरे उपाय की। इन दिनों आपने देखा होगा आंवले बहुत मिल रहे हैं, तो घर पर शिवलिंग विराजमान है तो आंवले की पत्ती, आंवले की छाल या आंवला आपको प्राप्त हो जाए तो आज रात्रि को नौ बजकर पंद्रह मिनट पर, आज अष्टमी है ना, तो विशेष तौर पर नौ बजकर पंद्रह मिनट पर आप सभी को आवश्यक रूप से शिवलिंग पर जो व्यक्ति बीमार है, हॉस्पिटलाइज्ड है या किसी दुख बीमारी से परेशान है, उसका नाम गोत्र बोलकर आप सभी को उस शिवलिंग पर आवश्यक रूप से आंवले का जल समर्पित करना चाहिए।
आप चाहें तो महादेव का कुंदकेश्वर महादेव बोलें, चाहें तो कुंदकेश्वर महादेव के साथ साथ कोई सा भी सरल सा मंत्र बोल सकते हैं, इच्छा आपकी है। गुरुजी इसमें सरल सा मंत्र इत्यादि या कोई नाम लेने की प्राथमिकता नहीं देते हैं, तो इस कार्य को भी आप कर सकते हैं। बात हो गई तीन उपाय की, अब बात कर लेते हैं चौथे उपाय की। चौथा उपाय बहुत सरल है, जो कि है शहद का। आज अष्टमी के दिन यह उपाय सिद्ध उपाय के रूप में हो जाएगा और अपने आप में आपको जीवन भर सुख प्रदान करेगा। आप सभी को ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन जितने भी शमी के पत्ते मिल जाए ना, आप उन्हें शहद में डुबाएं, ठीक है। शहद में डुबा लेंगे तो आप सभी के घर पर शिवलिंग हो या शिव मंदिर में जाकर करें, इच्छा आपकी है। आप सभी को पूर्ण रूप से शमी के पत्तों को शहद में डुबाकर अपना जो दुख है, जो तकलीफ है, जिस कार्य को आप महादेव से पूर्ण करवाने की प्रार्थना करते हुए यह जो है शहद में डूबी हुई शमी की पत्ती को शिवलिंग पर पूर्ण रूप से आपको चिपका देना है। बस यही सरल सा कार्य है। यह जो शहद की डब जो होंगी ना शमी पत्र, वह चिपकेंगी तो पूर्ण रूप से आपके भाग्य की जो किसी तरह से परेशानी है वह छूटती चली जाएगी। शहद हर घर में होता है, शमी का पत्ता भी होता है। शिवपिंडी अगर घर पर नहीं है तो छोटे स्वरूप में स्थापित कर लीजिए। इस उपाय को रात्रि तक कभी भी कर सकते हैं। शिव का श्रृंगार जो शमी के पत्ते से करता है, शनि, राहु, मांगलिक दोष और कोई पैतृक दोष लगा है तो वह छूटता है और कार्य में हमेशा बल प्रदान होता है। कर कर देखिएगा, लाभ मिलना ही है। साथ के साथ दीपक का उपाय कैसे भूल सकते हैं? आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, कोई भी आपसे कार्य नहीं बन पाते हैं। साधारण सरल तरीके से एक लौंग का जोड़ा लें, चार मुखा दीपक बनाएं, चाहे तो चौमुखा दीपक सिद्ध उपाय माना जाता है धर्म अर्थ काम मोक्ष की प्राप्ति के लिए, और साथ के साथ चौहों दिशाओं से हनुमान जी महाराज परिवार की रक्षा करेंगे इस कार्य के लिए। घर के शिवलिंग में ही या हनुमान जी महाराज की प्रतिमा फोटो के सामने हनुमान जी महाराज का ध्यान करते हुए और साथ ही ऋण मुक्तेश्वर महादेव का स्मरण करते हुए हनुमान जी के सभी स्वरूप जिसको आप जानते हैं मानते हैं उनका ध्यान करते हुए कि हे हनुमान जी महाराज मैं कुछ भी नहीं कर सकती, हे महादेव के रुद्रावतार मेरे चौमुखी दीपक को आप स्वीकार करें, ऐसी भावना करते हुए उस जो है दीपक में आप लौंग का जोड़ा डालें और उस दीप को पूर्ण रूप से प्रज्वलित कर दीजिए। सरल सा उपाय है दीपक का, परंतु लाभ अनगिनत देगा। चाहे तो हनुमान चालीसा का पाठ करें, इच्छा आपकी है। बजरंग बाण का पाठ करें, इच्छा आपकी है। चाहे तो हनुमान जी के मंदिर में करें, चाहे तो शिव मंदिर में करें, चाहे तो घर पर करें, इच्छा आपकी है। बस इनमें से कोई सरल सा उपाय चुनकर ध्यान से कर लीजिएगा, लाभ आपको होना ही है। चाहे तो आज शिवलिंग पर पूर्ण रूप से शहद से ओम बनाने का भी प्रयत्न कर सकते हैं। इस तरह जानकारी थी। वीडियो उचित उपयोगी रहा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कोई प्रश्न हो पूछ लीजिएगा। आप मेरे और मैं आपकी। हर हर महादेव।